अब इस प्रादेशिक प्रादेशिक नियोजन के अंतर, नियोजन के अंतर्गत ही जो क्षेत्रीय विकास में भिन्नताएँ देखने को मिलती हैं, उसे दूर करने के लिए जो योजना तैयार की गई वो था विकेंद्रीकरण योजना। अभी हमने बात की थी, विकेंद्रीकरण जो है वो अपनाया गया, इसकी नीति अपनाई गई और इसके तहत हर स्तर पे जो योजनाएँ हैं उनके विकास को निश्चित किया गया। जैसे केंद्र या केंद्र सरकार या देश के, देश में जो भी केंद्र सरकार होगी उसी का ही ये उत्तरदायित्व नहीं होगा। उसके साथ ही साथ जो निचले स्तर के भी, मतलब छोटे-छोटे उसमें स्तरों में इसको विभाजित कर दिया गया, जैसे कि राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर, किसी ग्रामीण मुख्यालय के स्तर पर, इन सभी स्तरों पर योजनाओं के बनाने, योजनाओं को बनाने के लिए या उन्हें उचित और तकनीकी सलाह देने के लिए ये जो विकेंद्रीकरण की नीति को अपनाया गया प्रादेशिक नियोजन के अंतर्गत। अब हम इसमें देखते हैं कि इसके भी दो क्षेत्र तय किए गए, पहला लक्ष्य क्षेत्र और दूसरा लक्ष्य समूह। मतलब जो क्षेत्र विकास के दृष्टिकोण से पिछड़े हुए थे, वहाँ पर और अधिक विकास की गति को बढ़ाने के लिए वहाँ अर्थव्यवस्था के विकास के लिए दो क्षेत्र तय किए गए, पहला लक्ष्य क्षेत्र और दूसरा लक्ष्य समूह। तो लक्ष्य क्षेत्र में एक क्षेत्र को, किसी प्रदेश को शामिल किया गया और समूह में छोटी-छोटी संस्थाओं के माध्यम से विकास की जो योजनाएँ हैं वो बनाई गई। तो इसमें प्रमुख रूप से हम देखते हैं लक्ष्य क्षेत्र के अंतर्गत इसमें चार इसके डिविजन्स हैं। पहला आपका सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम, दूसरा पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, तीसरा जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम और चौथा है आपका कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम। अब लक्ष्य समूह के अंतर्गत हम देखते हैं, इसमें भी प्रमुख रूप से दो हैं। पहला है आपका एस एफ डी ए, जिसे हम कहते हैं लघु किसान विकास संस्था या स्मॉल फार्मर डेवलपमेंट एजेंसी, लघु किसान विकास संस्था या इसे ही हम एस एफ डी ए के नाम से जानते हैं। और दूसरा समूह है आपका एम एफ डी ए, या हम इसे कहते हैं मार्जिनल फार्मर डेवलपमेंट एजेंसी या सीमांत किसान विकास संस्था। ये दो प्रमुख लक्ष्य समूह निर्धारित किए गए जिनके माध्यम से अर्थव्यवस्था का विकास जो है वो सुनिश्चित किया गया।
तो आइए अब हम बात करते हैं, हमने ये जो लक्ष्य क्षेत्र, चार लक्ष्य क्षेत्र आ, कहा था, इसके अंतर्गत जो पहला है आपका पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। तो हम पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम की आ, बात करते हैं। तो आ, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम क्या है और इसे बनाने की आवश्यकता क्यों महसूस की गई। आप सभी जान रहे होंगे कि जो देश के या जिस भी क्षेत्र के जितने भी पर्वतीय क्षेत्र हैं, ऊंचे पहाड़ी भूभाग हैं, वहाँ पर हमें कोई भी जो जीवन यापन के या जीवन को और अधिक सुचारू रूप से चलाने के लिए जितनी भी सुविधाएं हैं वो बहुत आसानी से नहीं मिल पाती। जैसे हम पेयजल की बात करें एग्जाम्पल के लिए, या आ, कोई भी हम खाद्य वस्तु या खाद्य पदार्थ की बात कर रहे हैं और उसके अंतर्गत हम देखते हैं कि अनाज, अनाज के लिए वो कृषि के माध्यम से प्राप्त होगा, तो वहाँ कृषि करना भी बहुत आसान नहीं हो पाता। कोई आ, दूसरे क्षेत्र से कनेक्टिविटी भी नहीं होती, मतलब परिवहन के पर्याप्त साधन भी, भी जो है वो वहाँ पर उपलब्ध नहीं होते। तो कोई भी चीज़ जो है वो आसानी से वहाँ उपलब्ध नहीं हो पाती और इसी कारण जो पर्वतीय क्षेत्र हैं वो विकास के दृष्टिकोण से थोड़े पिछड़े रह जाते हैं। तो इस क्षेत्र का या पर्वतीय क्षेत्रों के विकास की बात की गई, ये आपके पांचवी पंचवर्षीय योजनाएं, हमने बात की थी कि जितनी बारह पंचवर्षीय योजनाएं बनाई गई हैं तो उसमें पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम की बात कही गई और इसके योजना की बात जो है वो कही गई। तो इसके अंतर्गत ये देखा गया कि जो पर्वतीय क्षेत्र की जितनी भी स्थलाकृति की हम बात करें या यहाँ मिलने वाली जो पारिस्थितिकी है या जो सामाजिक आर्थिक जितनी भी विशेषताएं यहाँ पर मिल रही हैं, उसके आधार पर एक योजना या एक PLANNING बनाई जाए और इन पर्वतीय क्षेत्रों का जो विकास है वो किया जाए। तो उद्देश्य क्या थे, किस उद्देश्य से ये विकास कार्यक्रम जो है वो बनाया गया? तो ये देखेंगे कि भाई हम पहाड़ी क्षेत्रों में कृषि की अपेक्षा जो है, कृषि भी जो की जाती है वो रोपण कृषि की जाती है, सीढ़ीदार खेत बनाकर, सीढ़ीनुमा खेत बनाकर। तो जो भी यहाँ पर बागवानी या रोपण कृषि की जा रही है, या हम विशेष रूप से देखते हैं कि जितने भी पर्वतीय क्षेत्र हैं वहाँ पर पशुपालन और मुर्गी पालन भी प्रमुख रूप से किया जाता है। तो जिस क्षेत्र में, जिन पर्वतीय क्षेत्रों में, चाहे वो रोपण कृषि हो, बागवानी हो, पशुपालन हो, मुर्गी पालन हो या वानिकी हो, इन सभी चीज़ों का और साथ ही साथ जो लघु और ग्रामीण उद्योगों के विकास के लिए जो यहाँ पर स्थानीय रूप से उस क्षेत्र में जो संसाधन मिल रहे हैं, उन स्थानीय संसाधनों के उपयोग के द्वारा ही या उसके विकास के द्वारा ही इन पर्वतीय क्षेत्र का जो विकास है वो किया जाए। ये योजना बनाई गई पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि कौन-कौन से जो क्षेत्र हैं वो इस पर्वतीय विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किए गए। तो इसमें हम देखते हैं कि उत्तराखंड के जितने भी पर्वतीय जिले हैं वो शामिल किए गए। साथ ही साथ मिकिर की पहाड़ियाँ, असम के जो उत्तरी कछार की पहाड़ियाँ हैं, पश्चिम पश्चिम बंगाल का जो दार्जिलिंग है, तमिलनाडु में नीलगिरी और इसके साथ ही साथ पंद्रह जिले और जो है वो शामिल किए गए। तो जो जिले शामिल किए गए, जो पर्वतीय क्षेत्र शामिल किए गए जितने भी राज्यों के, तो इसके अंतर्गत कुछ शर्त रखी गई कि आ, किन क्षेत्रों को इस विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। तो उसके अंतर्गत दो शर्तें रखी गई कि आ, पहला आ, कौन से क्षेत्र जो हैं वो पिछड़े पर्वतीय क्षेत्र होंगे। तो उसमें ये कहा गया कि शर्त रखी गई कि उन पर्वतीय क्षेत्रों की जो ऊंचाई है वो 600 मीटर से अधिक हो। मतलब जिन जिन पर्वतीय क्षेत्र के विकास की हम बात कर रहे हैं उनकी ऊंचाई लगभग 600 मीटर से अधिक होनी चाहिए और साथ ही साथ वो किसी भी जनजाति उपयोजना क्षेत्र में शामिल ना हो। मतलब और भी जो पहाड़ी क्षेत्र हैं या पर्वतीय क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं जहाँ पर कुछ जनजातीय उपयोजनाएं जो हैं वो ये कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, तो जो जिले या जो पर्वतीय क्षेत्र इस विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल हैं उसमें किसी भी क्षेत्र में जनजाति उपयोजना क्षेत्र जो है वो शामिल ना हो या कोई जनजाति उपयोजना कार्यक्रम ना चलाई जा रही हो। तो यही दो क्षेत्र जो हैं वो इस पर्वतीय क्षेत्र कार्यक्रम के अंतर्गत जो है वो रखे जाएंगे। भाई तो अब हम देखते हैं कि इसमें क्या सुझाव दी गए, मतलब जो समिति बनाई गई और इस विकास कार्यक्रम के लिए जिन लोगों को जिम्मेदार, जिस समिति को जिम्मेदार रखा गया, तो उन्होंने क्या सुझाव दिए कि हम ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे इस पूरे पर्वतीय क्षेत्र का जो है वो विकास किया जा सके। और विकास किस प्रकार किया जाएगा, वहाँ जो भी स्थानीय संसाधन, जितने भी स्थानीय संसाधन उपलब्ध हो रहे हैं उसके माध्यम से ही विकास जो है वो किया जाएगा। तो इसमें प्रमुख सुझाव हम देख लेते हैं।
इसके अंतर्गत पहला था कि जो भी स्थानीय संसाधन हैं जिनका उपयोग किया जा रहा है तो उस क्षेत्र के सभी लोगों को समान रूप से अवसर मिलना चाहिए या समान रूप से सभी को इसका लाभ मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि कुछ गिने चुने जो प्रभावशाली व्यक्ति हैं उन्हें ही इसका लाभ प्राप्त हो। तो पहला कि सभी लोगों को इसका लाभ मिले। दूसरा, जो भी उस पर्वतीय क्षेत्र में स्थानीय रूप से संसाधन जो हैं मिलते हैं उन सभी स्थानीय संसाधनों का उपयोग होना चाहिए और उन स्थानीय संसाधनों के उपयोग के द्वारा ही उस क्षेत्र का विकास, अधिकतम विकास जो है वो किया जाए। साथ ही साथ हम देखते हैं कि जो पर्वतीय क्षेत्र होते हैं वहाँ पर कृषि जो है वो झूमिंग कृषि की जाती है। झूमिंग कृषि मतलब एक स्थान की पहाड़ियों को काट, एक स्थान मतलब किसी क्षेत्र की जो वनों हैं, वन है, उनको झाड़ियों को काटा गया, वहाँ पर कृषि की गई, फिर वहाँ से दूसरे क्षेत्र के वनों को जलाया जाएगा और वहाँ पर फिर कृषि कार्य किया जाएगा। तो इस झूमिंग कृषि को जो विशेष रूप से हम हमें जो पर्वतीय क्षेत्र हैं वहाँ पर ही मिलते हैं, तो इस झूमिंग कृषि के स्थान पर स्थायी कृषि जो है उसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए या उस स्थायी कृषि को बढ़ाने के लिए उस स्थानीय कृषि को ही, स्थायी कृषि को ही अपनाना चाहिए। ये सुझाव जो है वो इस कार्यक्रम के अंतर्गत उस समिति के द्वारा या उस आयोग के द्वारा दिए गए। इसके बाद हम देखते हैं जो पिछड़े क्षेत्र हैं उन पिछड़े क्षेत्रों की जो बाजार व्यवस्था है उसे आ, उसमें सुधार किया जाए ताकि वहाँ जो श्रमिक हैं उनको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो। अगला सुझाव दिया गया, मतलब इस समिति ने जितने भी सुझाव दिए हैं उसके अतिरिक्त हम भी खुद आ, अपने आ, स्वयं के खुद आ, कुछ जो हैं वो सुझाव दे सकते हैं, जिसमें है जो आ, हम विशेष रूप से देखते हैं कि अभी हमने बात की थी भाई कि जैसे ही गर्मी का मौसम होता है तो हम देखते हैं कि हम किसी हिल स्टेशन में जाते हैं तो वहाँ पर किसी भी पर्वतीय क्षेत्र में प्राकृतिक छटा या प्राकृतिक सौंदर्य जो है वो एकदम अभूतपूर्व होता है, अलौकिक होता है। तो वहाँ पर पर्यटन जो है उसे हम बहुत अधिक बढ़ावा दे सकते हैं, या हम ये कहें कि उस स्थान के, उस क्षेत्र के विकास में पर्यटन जो है वो एक अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
तो ये सुझाव ये हो सकता है कि पर्यटन उद्योग के विकास पर और ध्यान दिया जाए और उसे अधिक से अधिक बढ़ावा दिया जाए। हाँ, इसमें एक बात मैं विशेष रूप से कहना चाहूँगी कि जब हम पर्यटन उद्योग के विकास की बात कर रहे हैं या पर्यटन को बढ़ावा देने की बात करते हैं तो हमें इसमें एक बात और ध्यान देनी चाहिए कि आ, किसी भी क्षेत्र में जैसे बहुत ज़्यादा जो पर्यटक आते हैं तो साथ ही साथ पर्यटन को बढ़ावा तो मिल रहा है, लेकिन पर्यावरण को भी बहुत अधिक नुकसान होता है, क्योंकि उनके खाने पीने के लिए, उनके रहने की व्यवस्था के लिए की जो व्यवस्था की जाती है, इस सभी व्यवस्था में हम पर्यावरण को नुकसान जो है वो पहुंचाते हैं, क्योंकि हम लोग पर्यटक जो हैं वो इतने जागरूक नहीं होते और उतना ही प्रदूषण भी वहाँ पर उस क्षेत्र में करते हैं, तो पर्यावरण प्रदूषण भी बहुत अधिक मात्रा में होता है। तो हम, हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम पर्यटन उद्योग को तो वहाँ पर बढ़ावा दें, क्योंकि हमें वहाँ पर का उस क्षेत्र का विकास करना है, लेकिन साथ ही साथ हमारी एक विशेष जिम्मेदारी ये बनती है कि वहाँ पर हम पर्यावरण संतुलन जो है वो बनाए रखें या पारिस्थितिकी को ध्यान में रखते हुए उस क्षेत्र के पर्यटन को बढ़ावा दें। अगला ये है कि यहाँ पर वृक्षारोपण करके इन क्षेत्रों को और वृक्ष तो हरे भरे मिलते ही हैं, बहुत अधिक हैं ही, और हमने कहा कि भाई पर्यटन उद्योग बढ़ावा दे रहे हैं तो उनके रहने की व्यवस्था, उनके खाने के लिए हम जो है वनों को काटते जाते हैं, तो और अधिक से अधिक यहाँ पर वृक्षारोपण करके इन क्षेत्रों को हरा भरा बनाया जाना चाहिए। साथ ही साथ नेक्स्ट है हमारा कि जो वहाँ पर अवैध खनन किए जाते हैं उन अवैध खनन पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। फिर जो पशुपालन कार्यक्रम किया जाता है या जो वहाँ पर पशुपालन का कार्य किया जाता है उसमें वैज्ञानिक ढंग से या हम ये कहें कि वैज्ञानिक नीति या तरीकों को अपनाएं और इन तरीकों को अपनाकर हम पशुओं और जो चारागाह हैं उनकी उपलब्धता को समान रूप से बनाए रखें या उनको उनका जो है वो विकास करें। तो किसी भी पर्वतीय क्षेत्र के विकास के लिए ये कुछ सुझाव हैं और इन सुझावों को अपनाकर हम उस पर्वतीय क्षेत्र के विकास कार्यक्रम को और अधिक सुचारू रूप से चला सकते हैं या हम ये कहें कि वहाँ पर की अर्थव्यवस्था को अधिक से अधिक बढ़ावा दे सकते हैं।
अब प्रादेशिक नियोजन के अंतर्गत जो दूसरा कार्यक्रम था जो हमने बात की थी सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम, इसकी हम चर्चा कर लेते हैं। तो देश में जितने भी सूखे से प्रभावित क्षेत्र हैं, जिसके कारण उस क्षेत्र का, उस राज्य का विकास जो है वो अवरुद्ध हो रहा है, उसमें बाधा आ रही है, रुकावट आ रही है, इन क्षेत्रों के लिए विकास कार्यक्रम बनाने की जो PLANNING की गई वो आपकी चौथी पंचवर्षीय योजना जो 1969 से 74 के बीच चली, इस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये कार्यक्रम जो है वो बनाया गया और विशेष रूप से 73 से 74 के बीच में। चौथी पंचवर्षीय योजना से इसकी शुरुआत तो की गई या, या सोचा गया कि जितने भी देश में जो सूखा संभावित क्षेत्र हैं, सूखे से जो प्रभावित क्षेत्र हैं, उनके विकास के लिए योजना बनाई जाए, बनाई जाए, लेकिन इनके विकास या इस विकास कार्यक्रम की जो गति, तीव्र गति को पाया गया पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत, मतलब इसको और बढ़ावा दिया गया पांच, पांचवी पंचवर्षीय योजना जो आपके 1974 से 79 के बीच तक चली। तो हम देखते हैं कि 1967 में योजना आयोग ने 67 जिले, सड़सठ जिले जो हैं वो चिन्हांकित किए और ये पाया कि ये जो क्षेत्र हैं ये सूखे से प्रभावित हैं। तो सड़सठ जिले 1967 में किए गए, लेकिन 1972 में जो सिंचाई आयोग बनाई गई, तो इस सिंचाई आयोग ने, या हम कहें कि जो समिति बनाई गई, उसने तय किया कि देश में जितने भी जो क्षेत्र हैं जहां पर 30% से भी कम सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है, उन सभी, या हम कहें कि जो लगभग 30% से कम सिंचित क्षेत्र हैं वो इस विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल होंगे। और हम देखते हैं कि हमारे देश में राजस्थान से तो हम सभी परिचित हैं कि ये एक मरुभूमि है, मरुस्थलीय क्षेत्र है, तो राजस्थान तो इसके अंतर्गत आएगा ही, और साथ ही साथ राजस्थान के बाद गुजरात, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र का मराठवाड़ा, आंध्र प्रदेश की जो रायल सीमा है, और साथ ही साथ तेलंगाना पठार, कर्नाटक पठार और तमिलनाडु की जो उच्च भूमि है और इसके जो आंतरिक भाग हैं, साथ ही साथ आंतरिक भाग के जो शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र हैं, ये सभी जो हैं ये सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किए गए।
अब हम देखते हैं कि इस कार्यक्रम के, इस कार्यक्रम को बनाने के उद्देश्य क्या थे। तो इस कार्यक्रम को इसलिए बनाया गया कि सूखे से जितने भी क्षेत्र प्रभावित हैं, जिसके कारण उनके विकास की गति जो है वो धीमी हो गई है, तो उसे निरंतर आगे की ओर बढ़ाना। और इसमें क्या-क्या बातें होनी चाहिए जिससे वो क्षेत्र विकास करेगा। तो पहला इसमें कहा गया कि जो स्थानीय लोग हैं, इस समिति ने बोला कि जितने भी सूखा संभावित क्षेत्र के स्थानीय लोग हैं, उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार उपलब्ध करवाना। साथ ही साथ सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए जो सिंचाई के साधन हैं, वो सिंचाई के साधन को और अधिक जो है वो विकसित किए जाए, या हम कहें कि जिससे सिंचाई के अधिकतम साधन विकसित किए जाएंगे तो सूखे के प्रभाव को कम किया जा सकता है। तो ये जो थे, ये प्रमुख दो उद्देश्य थे जिसके माध्यम से इस सूखा प्रभावित क्षेत्र जो है उनका विकास कार्यक्रम या उसके विकास की योजना जो है वो बनाने की रणनीति बनाई गई। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए गए, तो शुरुआत में तो हम देखेंगे कि जब ये योजना बनाई गई, ये कार्यक्रम बनाया गया, तो शुरुआती स्थिति में या शुरुआती स्तर पर जो सिविल निर्माण कार्य हैं उन पर बहुत अधिक जोर दिया गया। लेकिन बाद में ये महसूस किया गया कि इससे बात नहीं बनेगी और जो मतलब शुरुआत में तो सिविल निर्माण कार्य इसलिए इस पर जोर दिया गया क्योंकि ऐसे सिविल निर्माण कार्य जिसमें बहुत अधिक श्रमिकों की या लेबर्स की आवश्यकता होती है, इस पर जोर दिया गया, जिससे वहाँ रहने वाले जो स्थानीय लोग हैं उन्हें अधिक से अधिक मात्रा में रोजगार जो है वो उपलब्ध हो सके। लेकिन बाद में ये लगा कि भाई इससे बात नहीं बनेगी और इसके बाद फिर दूसरे स्तर पर देखा गया कि जो सिंचाई परियोजनाएं हैं, सिंचाई परियोजनाओं के साथ-साथ जितने भी जो वहाँ पर लवणीय भूमि मिलती है, उस लवणीय भूमि के लिए भूमि विकास कार्यक्रम और साथ ही साथ वृक्षारोपण और चारागाह, चारागाह को विकास, चारागाह के विकास के लिए कार्यक्रम बनाए गए और ग्रामीण सेवाओं पर भी जोर दिया गया। ये कार्य जो हैं इस सूखा संभावित क्षेत्र के विकास के लिए किए गए। अब हम ये देखते हैं कि आ, लगातार हमारे देश की जनसंख्या तो बढ़ रही है, जनसंख्या का दबाव जो है वो कम नहीं हो रहा है। तो क्या हम आ, मतलब इस कार्यक्रम को जब चलाया गया तब भी ये महसूस किया जाने लगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जोर जो है वो हम कृषि और उससे संबंधित कार्य पर ही दे रहे हैं, और जनसंख्या तो लगातार बढ़ रही है, उसका दबाव लगातार बढ़ रहा है, और इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि आ, हमारे आवश्यकता की पूर्ति के लिए ही हम ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हर जनसंख्या को भोजन की आवश्यकता है, और इसके लिए हम बहुत अधिक उर्वर उर्वरकों का प्रयोग या कीटनाशकों का प्रयोग कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई जो है वहाँ पर कर रहे हैं और उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं। और जितनी भी भूमि है हमारे पास पहले ही लवणी है, उसे और ज़्यादा लवणी बनाते जा रहे हैं और भूमि की पूरी जो उपजाऊपन है उसे हम नष्ट करते जा रहे हैं, क्योंकि जितनी कृषि भूमि उपलब्ध है उससे तो हम ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कृषि उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश कर ही रहे हैं। और साथ ही साथ फिर इस क्षेत्र में ये महसूस किया गया कि जो किसान हैं वो उपलब्ध कृषि भूमि के अतिरिक्त जो सीमांत कृषि भूमि है उनका भी प्रयोग करने के लिए मजबूर हो गए हैं, क्योंकि जनसंख्या जो बढ़ रही है और उन्हें अनाज उपलब्ध कराना फर्स्ट प्रायोरिटी है। तो इस कार्यक्रम के तहत ये महसूस किया गया कि बढ़ते जनसंख्या के दबाव के कारण और कृषि भूमि के लगातार जो है अधिक से अधिक उपयोग करने के कारण भूनिम्नीकरण की जो समस्या है वो प्रमुख रूप से उत्पन्न हो रही है। देखा गया कि भूमि का उपजाऊपन है वो लगातार नष्ट होता जा रहा है। तो फिर इसके लिए ये महसूस किया गया कि जो ये क्षेत्र हैं यहाँ पर कृषि और उससे संबंधित कार्य के अतिरिक्त वैकल्पिक रोजगार के अवसर जो हैं वो ढूंढे जाएं, या ये महसूस किया गया कि जो स्थानीय लोग हैं उन्हें और अधिक रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कृषि से अतिरिक्त उन उसको छोड़कर मतलब उस पर और बहुत ज़्यादा फोकस ना करें और एक वैकल्पिक व्यवस्था बनाई जाए जिससे कि वहाँ के लोगों को अधिक से अधिक रोजगार जो है वो उपलब्ध किया जा सके।